Hello students, आज का हमारा क्वेश्चन है, हम अल्कीन की रिएक्शन mcpba से देखने वाले हैं। तो mcpba होता है आपका metachloro perbenzoic acid. Metachloro perbenzoic acid कैसे रिएक्शन देता है? ये कंपाउंड ऑक्सीजन एटम रिलीज करता है और पर बेंजोइक एसिड वापस बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। अब ऑक्सीजन की वैलेंस शेल के अंदर सिक्स इलेक्ट्रॉन है, तो ऑक्सीजन किसकी तरह बिहेव करेगा? इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेगा। Carbon carbon double bond nucleophile की तरह बिहेव करते हैं, they are electron rich site. अब पहला कंडीशन हम देखते हैं कि mcpba दिया हुआ है लेकिन क्वांटिटी हमें दी हुई नहीं है, मतलब हमारा जो ऑक्सीजन रिलीज होने वाला है वो जो भी आपके पास में पाई बॉन्ड अवेलेबल हैं, दोनों पाई बॉन्ड के ऊपर अटैक करेंगे और प्रोडक्ट आएगा हमारा ये वाला। लेकिन अगले क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, mcpba का वन मोल दे रखा है, लेकिन यदि मैं एक मोल ये कंपाउंड ले रहा हूं तो यहाँ पे दो मोल पाई बॉन्ड अवेलेबल है। इसका मतलब mcpba या तो यहाँ पे अटैक करेगा या फिर यहाँ पे अटैक करेगा। तो सिंपल सी ट्रिक है कि जो पाई बॉन्ड या जो अल्कीन का पाई बॉन्ड ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन कर रहा है वहां पे ये ऑक्सीजन जाके ऐड हो जाएगा। हाइपर कॉन्जुगेशन से होगा क्या, हाइपर कॉन्जुगेशन ज्यादा होने से ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हुआ और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आ गया। तो जितना ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन होगा इस सी डबल बॉन्ड सी की न्यूक्लियोफिलिसिटी उतनी ही ज्यादा होगी। लेकिन हमें कॉन्सेप्ट नहीं, हमें सिंपल सा ट्रिक क्या यूज करना है कि जिस पाई बॉन्ड के हाइपर कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा होंगे ये ऑक्सीजन सबसे पहले वहां पे अटैक करेगा। तो देखो आप इस सी डबल बॉन्ड सी में कितने अल्फा हाइड्रोजन आ रहे हैं, three, three six, two eight, two ten, और इसके पास में सिर्फ टू और टू फोर, तो यहाँ पे फोर अल्फा हाइड्रोजन है और यहाँ पे टेन अल्फा हाइड्रोजन है। अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है तो हाइपर कॉन्जुगेशन ज्यादा है। तो यदि मुझे सेलेक्टिवली ऑक्सीजन का अटैक कराना है तो उस डबल बॉन्ड पे अटैक कराऊंगा जहां पे number of hyper conjugating structure उस अल्कीन के ज्यादा हैं। Thank you.